ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहता है आपका, इस क्वेश्चन में कहता है हमारा कि एक S limited taken over R limited 9% debenture 100 रुपए का एक। यानी क्वेश्चन में कहने का मतलब है कि एक एस लिमिटेड है और एक है आर लिमिटेड, ठीक है, एक एस लिमिटेड है और एक आर लिमिटेड, ये कंपनी है दोनों। काफी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है। और मजे की बात देखो, ये वाला जो एडजस्टमेंट कर रहे हैं ना, इसी एडजस्टमेंट को सभी बच्चे छोड़ के आए थे बीकॉम program के अंदर, और ये एडजस्टमेंट इस चैप्टर में नहीं पूछा एग्जामिनर ने, उठा के इसका एक दूसरा चैप्टर भी है रिकंस्ट्रक्शन, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, वहाँ पूछ लिया। तो उस क्वेश्चन पेपर को भी हम एक बार देखेंगे कि क्या पूछा था और एक्चुअल आया क्या क्या था। तो सेम ये एडजस्टमेंट, इस वजह से सब बच्चे छोड़ के चले गए, बोले क्या आया पता नहीं, समझ में नहीं आया। तो कहता है कि S limited taken over R limited 9% debenture, यानी एस लिमिटेड ने आर लिमिटेड का टेकन ओवर कर रहा है, तो इसका मतलब ये बिकने वाला कंपनी है। 9% डिबेंचर, और सर 100 रुपीस ईच का था, और फेस वैल्यू कितने रुपए, बाईस लाख पचास हजार, फेस वैल्यू बाईस लाख पचास हजार, ठीक है। कितने परसेंट वाला है ये, 9%। एक कितने का है, 100, ये क्वेश्चन ने कहा। आगे देखिए continue, debenture holder of S limited discharge by R limited. इस लाइन का मतलब क्या है कि जो एस आर, एक minute, debenture holder of S limited are discharge by R limited, S limited taken, अच्छा उल्टा कर दिया मैंने, नहीं ठीक तो है, आर और एस है, एस लिमिटेड। तो जो आर लिमिटेड का जो डिबेंचर है, इसको जो पेमेंट देना है वो किसने दिया होगा, एस लिमिटेड ने, डिस्चार्ज बाय आर लिमिटेड। यहाँ कुछ एरर तो नहीं है, हाँ तो यहाँ पे S limited to be taken over, okay okay okay, देखिए थोड़ा सा मैंने गलत पढ़ लिया यहाँ पे। हाँ ये कॉमन चीजें हैं जो कि आप भी एग्जाम में ध्यान रखेंगे। मैंने देखा एस लिमिटेड टेकन ओवर, बस मैंने देखा क्या एस के आगे टेकन ओवर है तो मेरे माइंड में आया कि एस बायर है, लेकिन यहाँ पे ध्यान से पढ़ें, S limited is taken over by, यानी एस लिमिटेड को खरीदा गया है, तो ये है सेलर कंपनी और ये है बायर, समझे। अब जब ये बायर है तो डिबेंचर किसका होगा? डिबेंचर होगा जी इसका। अब आर लिमिटेड बोलता है भाई मैं तेरे डिबेंचर होल्डर के बदले में पेमेंट दूँगा। कौन कह रहा है? आर लिमिटेड। कितने पेमेंट देगा देखते हैं क्वेश्चन में। कहता है आर लिमिटेड तेरे डिबेंचर होल्डर के बदले में पेमेंट दूँगा, issue such number of its 15% debenture 100 rupees each, maintain same rate of interest, calculate number of debenture issue by R. इसका मतलब क्या हुआ? आर लिमिटेड ने बोला कि मैं जो है ना तुम्हें डिबेंचर दूँगा, मैं तुम्हें डिबेंचर दूँगा, लेकिन जो मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो होगा 15%। क्या रेट होगा हमारा? 15%। लेकिन आपको मैं इतने डिबेंचर दूँगा और उतने नंबर ऑफ डिबेंचर दूँगा आपको जितना के आपको पहले इंटरेस्ट मिला करता था, वो इंटरेस्ट इंपैक्ट नहीं होगा। तो इस लैंग्वेज में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, मैं साधारण लैंग्वेज में बोल देता हूं, आप समझिएगा। मान लेते हैं आपके इंटरेस्ट को इंपैक्ट करने के आपके पास सौ रुपए वाला टेन परसेंट वाला डिबेंचर है दो, आपको ब्याज कितना मिलता है? कोई बता सकता है इस पे ब्याज कितना मिलेगा? जो बच्चे लाइव देख रहे हैं वो भी कमेंट में बताएँ ब्याज क्या मिलेगा। सौ रुपए टेन परसेंट डिबेंचर है तो ब्याज क्या होगा? सर दो सौ रुपए का तो डिबेंचर है और आप बोल रहे हो दस परसेंट से ब्याज मिलेगा, तो यानी कितने? पहले आपके पास नंबर ऑफ डिबेंचर दो थे और आपको बीस रुपए ब्याज मिला करता था, आपके डिबेंचर को कन्वर्ट किया जा रहा है, ठीक है, और कन्वर्ट करते टाइम पे क्या बोला जा रहा है सुनिए, अब हम आपको डिबेंचर देंगे लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट होने वाला है बीस परसेंट। हम ये नहीं बताएँगे कि आपको कितना डिबेंचर देंगे, लेकिन इतना बात तय है कि मेरी कंपनी का डिबेंचर का भी प्राइस सौ रहेगा और आपका इंटरेस्ट जितना पहले मिला करता था वही रहेगा, वो इफेक्टेड नहीं होगा। तो आप मुझे बताइए कि अब मुझे आपको कितने डिबेंचर देना चाहिए जिससे आपका इंटरेस्ट इंपैक्टेड ना हो। बताइए कितने डिबेंचर देंगे हम? तो जवाब है सर एक ही डिबेंचर दो ना सौ रुपए के हिसाब से, तो कितने बन जाएँगे हमारे सौ, क्योंकि रेट दस परसेंट बीस परसेंट है तो आपका इंटरेस्ट क्या इंपैक्टेड होगा? नहीं होगा सर, अभी भी कितना मिलेगा आपको? बीस रुपए ही मिलेगा। समझे? लाइन समझ रहे हो कैसे आपने करा? तो ये मैंने एक ऐसा एग्जाम्पल लिया था जो कि आपने दिमाग में कैलकुलेट किया, किया ना, कैसे होगा तो इस तरीके से होगा। लेकिन जब काफी बड़ा नंबर हो, डिजिट बहुत सारा हो, तो हम क्या कर सकते हैं, वो दिमाग में कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं है। जैसे कि यहाँ तो क्वेश्चन में अगर हम ध्यान से देखें तो सर सबसे पहले तो पहले नंबर कितने थे? पहले नंबर की बात करें तो पहले अगर सौ रुपए का शेयर था तो पहले नंबर हुआ करता था हमारे पास कितने, double two five double zero, बाईस हजार पाँच सौ का पहले हमारे पास नंबर था। क्लियर सर? अगर पहले बाईस पाँच सौ का था, नई कंपनी में जाओगे आपको कितने डिबेंचर मिलेंगे, आपको नंबर नहीं पता। इसके लिए सबसे पहले तो हमें पुराना इंटरेस्ट जानना होगा, पुराना हमें इंटरेस्ट जानना होगा। इंटरेस्ट पुराना कितना होगा पुराने टाइम पे? तो सर बाईस लाख पचास हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट थी जिसके ऊपर रेट था नाइन परसेंट, तो नाइन बाय हंड्रेड तो बता दीजिए फटाफट से क्या होगा। कैलकुलेटर लाए हो भाई? जितने भी बच्चे बैठे हैं कैलकुलेटर लेके जरूर आए। यहाँ पे बैठने से कितना आ रहे हैं? दो लाख पच्चीस हजार, दो लाख पच्चीस सौ, चलिए दो लाख पच्चीस सौ, तो जवाब आया मेरा two zero two five double zero, यही ना? तो दो लाख पच्चीस सौ हमारा इसका आंसर आ गया दो लाख पच्चीस सौ। ठीक है, अब जब मैं नई कंपनी में, यानी जो एस लिमिटेड है, जब इस कंपनी के अंदर शिफ्टेड होगा, किसमें, इस कंपनी के अंदर, तो इसको ब्याज कितना मिलेगा? ब्याज तो मिलेगा इसको तब भी चाहे कितने हो, दो लाख पच्चीस सौ। बस फर्क ये होगा कि इसको पहले ब्याज मिला करता था किस परसेंट के हिसाब से, लेकिन अब जो मिलेगा वो मिलेगा पंद्रह परसेंट के हिसाब से। एक और मेरे सवाल का जवाब देना आप। मेरे पास हजार रुपए का एक डिबेंचर है, दस परसेंट वाला, बताओ आपको ब्याज कितने मिलेंगे? सौ रुपए। बड़ी जल्दी निकाल लिया हमने। अब मैं आपको बोलना चाहता हूं कि मेरे पास सौ रुपए का इंटरेस्ट है जो कि दस परसेंट के हिसाब से मिला था, तो कितने रुपए पे हमें ब्याज मिला था? हजार। अब मैं इसका कैलकुलेशन जानना चाहता हूं, बताइए हजार कैसे बनाया आपने? दिमाग में कैलकुलेशन किया मैं मानता हूं, बताइए हजार कैसे बनाया? हंड्रेड बाय, और हंड्रेड बाय टेन का मतलब ये तो इंटरेस्ट के रेट को ही उल्टा कर दिया आपने, यही किया ना। यानी अगर हमें इंटरेस्ट पता हो और उसका रेट पता हो तो उसके रेट को अगर उल्टा किया जाए, रिवर्स किया जाए, तो हम पूरी वैल्यू तक पहुंच पा रहे हैं, है ना। तो यहां पे भी तो कहानी घूम फिर के वही आ गई, अगर आप ध्यान दो तो। अगर यहां पे आप ध्यान दो तो कहानी घूम फिर के वहीं पे आ गई। सर कहां घूम फिर के? आपको ब्याज पता है और रेट पता है, पता है नहीं पता है? आपको ब्याज पता है कि इन फ्यूचर में कितना मिलना है, आपको रेट पता है कि इन फ्यूचर में पंद्रह परसेंट के हिसाब से है, तो कितने रुपए आपको मिलने वाले हैं निकाल सकते हैं? कैसे निकालोगे बताओ, कैसे निकालेंगे? यानी डिबेंचर जो मिलेगा आपको इन आर लिमिटेड, सर कितने मिलेंगे आपको debenture in R limited? Two zero five double zero, ये तो हो गया ब्याज। अच्छा two five, two five double zero, ये तो हो गया ब्याज। इनटू में अब रेट को हमने रिवर्स, मैं आपने अभी करके बताया था एक छोटे से एग्जांपल पे, वही कर रहा हूं मैं। बताइए तेरह लाख, सर तेरह लाख पचास हजार रुपए का हमारा वैल्यू होगा, और एक डिबेंचर कितने का मिलेगा? कुछ नहीं बोला हो तो सौ रुपए बोल दिया वैसे तो, कितने का होगा? सौ का, तो सौ का मिलेगा। तो नंबर ऑफ डिबेंचर कौन बच्चा बता सकता है? नंबर ऑफ डिबेंचर तेरह लाख पचास हजार, हाँ हाँ नहीं डिवाइड करके दिखाएंगे ना, तेरह लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय किससे करें? एक ज्यादा लग गया, अभी मिटा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ये तो अपने हाथ में, और मिटाना है नहीं। तो ये आ गया तेरह चेक करिए आंसर, समझ में आया? एक बार आप क्वेश्चन भी पढ़ लीजिए और उसके साथ साथ आप देख भी लीजिए क्या कोई दिक्कत हो। क्वेश्चन ने क्या कहा था, अगर आपको बेसिक जो मैंने चीजें बताई, अगर वो चीजें आपको क्लियर हो गई कि हाँ सर ये चीजें पूछा था, छोटा सा एक मैंने एग्जाम्पल लिया उससे समझाया, तो ये कहानी आपको बहुत आसान लगेगी। लेकिन आप इसे डायरेक्टली पढ़ के समझ के कोशिश करोगे तो डेफिनेटली आपको ये लगेगा मुश्किल है ये कि कैसे निकालेंगे। समझ में आई बात आपको? तो ये था हमारा एक क्वेश्चन। एक और प्रैक्टिकल क्वेश्चन लेंगे हम। किसी का कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं मुझसे इस पे। ये क्या है? ये एक एडजस्टमेंट है, जो पूरा क्वेश्चन आएगा ना उसके बीच में डाल देगा एग्जामिनर। क्यों डालेगा? क्योंकि बायर कंपनी डिबेंचर को डिस्चार्ज करता है। याद करिए आप, जब बायर कंपनी डिबेंचर को डिस्चार्ज करेगा तो एंट्री क्या करेगा वहां पे? Old debenture to new debenture करने वाला है वहां पे ना। तो old debenture to new debenture जब करेगा तो वहां पे ये हमारा नंबर ऑफ डिबेंचर, देखो आ, वहां पे क्या करेगा जब, तो डिस्चार्ज करने की, क्योंकि यहाँ पे भी डिस्चार्ज है तो हम करेंगे ओल्ड डिबेंचर को debit divided by new debenture और ये अमाउंट आ जाएगा हमारा। समझ में आ रही है बात आपको? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कौन सा पॉइंट रिपीट करना है एक बार बता दो मुझे, कौन से पॉइंट को रिपीट करना है एक बार बता दो मुझे। इंटरेस्ट कैसे निकाला, आपको इंटरेस्ट पता चल गया कैसे निकाला। अगर हमें इंटरेस्ट पता हो और उसका रेट पता हो तो हम उसका पूरा वैल्यू निकाल सकते हैं। इंटरेस्ट और रेट के बिहाफ पे वैल्यू कैसे निकाला जा सकता है सर? इंटरेस्ट को हम रिवर्स कर दें तो हमारा वैल्यू निकाला जा सकता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चले। एक और क्वेश्चन है, ये बैलेंस शीट आप सभी के बुक का ही क्वेश्चन है। बुक का कौन सा क्वेश्चन है? इलस्ट्रेशन नंबर नाइन, इसलिए मैंने मिटाया नहीं इस इलस्ट्रेशन को ताकि आपको पता भी चलता जाए बुक का। इलस्ट्रेशन नाइन, थोड़ा मैंने इमेज क्लिक किया है तो हो सकता है आपको विजुअल ना हो, लेकिन आपके पास बुक है और टेलीग्राम चैनल पे मैंने भेज भी दिया है ये, तो टेलीग्राम चैनल पे आप देख लेंगे जिस जो बच्चे हैं, मैं लिंक दे देता हूँ टेलीग्राम चैनल का। आ, ये लीजिए, मैंने लिंक दे दिया आपको टेलीग्राम चैनल का, वहाँ ज्वाइन होके जिन बच्चे के पास पीडीएफ नहीं है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। ये दिक्कत ये हो गई कि एक ही पे आ गया ये एडजस्टमेंट। हम सीधा एडजस्टमेंट की बात करने वाले हैं, बैलेंस शीट तो बाद में देखेंगे ना हम, है ना, पहले तो एडजस्टमेंट देखना पड़ेगा हमें। अब देखो कितने सारे सात एडजस्टमेंट है, हर एक एडजस्टमेंट को हम धीरे धीरे एक एक करके करेंगे और वही एंट्री होने वाली है जो हमने छः सात एंट्री सीखी हुई। एंट्री को एक बार फटाफट से, सबसे पहले कौन सी एंट्री करते हैं? बिजनेस परचेज का। बिजनेस परचेज की जनरल एंट्री क्या होता है बताओ? बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर। उसके बाद सारे क्या खरीद लो? Assets, assets to liability. Debit में निकला तो गुडविल, क्रेडिट में निकला तो कैपिटल रिजर्व। उसके बाद क्या करते हैं? पीसी को डिस्चार्ज। पीसी को डिस्चार्ज क्या करेंगे? लिक्विडेटेड टू इक्विटी प्रेफरेंस जो भी बोला हो उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद डिबेंचर को कर दो डिस्चार्ज, अगर बोला हो चाहे ना बोला हो डिस्चार्ज करना पड़ेगा। डिबेंचर को कर दिया डिस्चार्ज। डिबेंचर के बाद अब हमें हमारा लिक्विडेशन एक्सपेंस देखा जाएगा। अगर एक्सपेंस है और करा किसने है ये भी चेक किया जाएगा। अगर सेलर कर रहा है एक्सपेंस तो कोई एंट्री नहीं, बायर कर रहा है तो गुडविल के नाम से एंट्री करेंगे। अगर गुडविल और कैपिटल रिजर्व दोनों और आ रहा है तो एक कंपनसेशन कंपनसेट करेंगे। इसके बाद अगर एमेलगमेशन एडजस्टमेंट में कोई चीज पड़ी हुई है हमारे पास तो हम उसकी एंट्री भी करके क्या कर देते हैं, उसको राइट ऑफ कर लेते हैं। ये एंट्री हमने देखा है, वही सारी एंट्री है। चलिए देखते हैं, पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं। पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं, क्या कहता है? कहता है all the on the above Rahul limited है एक, take over business of Mehul limited. पहले क्वेश्चन समझ लेंगे फिर एडजस्टमेंट समझ में आएगा। एक राहुल लिमिटेड है, एक मेहुल यानी एम लिमिटेड है। अब मुझे ये बताइए सिंपल सी बात, कौन किसको खरीद रहा है? कौन किसको खरीद रहा है? यानी इस कंपनी को पहले क्वेश्चन करने से पहले दिमाग में हमारा ये होना चाहिए बायर है और ये कंपनी सेलर है, ये कंपनी क्या है? सेलर है, ठीक है।
आगे एडजस्टमेंट में देखते हैं, कहता है all fix assets other than goodwill are to be taken over at twenty percent above the book value. कहता है कि भाई इस कंपनी के हम सारे फिक्स एसेट्स खरीदेंगे और 20% से ऊपर वैल्यू पे, यानी इस कंपनी के पास अगर एसेट्स है सौ रुपए का तो हम उसकी वैल्यूएशन जो लगा के खरीदेंगे वो कितने का खरीदेंगे, लेकिन ध्यान रहे उसमें गुडविल कंसिडर नहीं करेंगे। मैं थोड़ा इसको और विजुअल कर देता हूँ क्योंकि मैं सॉल्यूशन दूसरे पेज पे करने वाला हूँ। इसके बाद आगे क्या कहता है, करंट एसेट्स, जितने भी करंट एसेट्स है अदर देन कैश बैंक को छोड़कर are valued 15% below the book value, यानी जो भी करंट एसेट्स है, डेटर हो सकता है, है ना, आपका बीआर हो सकता है, उन सभी को 15% डाउनग्रेड करके लेंगे। कैश पे नहीं अप्लाई होगा क्योंकि कैश को कोई थोड़ी ना वैल्यूएशन कर सकता है। पहली बात ये कहता है गुडविल को अब जो छोड़ दिया था ऊपर गुडविल, गुडविल को हम डेढ़ लाख मान के ले लेंगे, ठीक है। आगे कहता है, यानी इस दो एडजस्टमेंट से हमारे दिमाग में एक ही बात क्लियर होती है कि सर यहाँ पे सारे एसेट्स जो है हम लेने वाले हैं और कुछ एसेट्स को किस वैल्यू पे लिया जाएगा वो बताया गया है। लाइबिलिटी के बारे में ना बोला जाए तो मान लो आपको लेना ही लेना है, ठीक है ना। आगे कहता है equity share holder of Mehul limited, sir Mehul limited यानी इसका इक्विटी शेयर बिकने वाले का, to be issue eight equity share ten rupees each, हमने उसे आठ इक्विटी शेयर देना है दस रुपए एक के हिसाब से एट ट्वेल्व रुपीज ईच, यानी प्रीमियम पे शेयर देंगे। तुम आ जाओ हम तुम्हें आठ शेयर दे रहे हैं और प्रीमियम के हिसाब से। Every five equity share of Mehul limited, बोलता है भैया तुम्हारी कंपनी में पाँच शेयर है, मेरे पास आइए हम तुम्हें आठ शेयर देंगे। <clears throat> लेकिन आठ शेयर दस रुपए के हिसाब से वैल्यूएशन तो मत करना, बारह के हिसाब से करना, ठीक है। अभी तक कहानी ये है। यानी जब हम पीसी निकालते हैं तो पीसी निकालते टाइम पे हमारे पास दो ऑप्शन होता है, नेट पेमेंट मेथड और एक नेट एसेट्स मेथड। तो कहीं ना कहीं एसेट्स मेथड से रिलेटेड भी हमें जानकारी दिया जा रहा है यहाँ पे, और कहीं ना कहीं पेमेंट मेथड से रिलेटेड भी जानकारी है। तो एक बार हम श्योर हो जाएँ कि हमें करना कैसे है। अब दोनों ही कर सकते हो इसमें, तो आपकी इच्छा है कि कौन सा मेथड अप्लाई करोगे। कहता है ten percent preference share holder of Mehul limited, यानी इस कंपनी की बात कर रहा है, Are to be paid ten percent premium by issue ten percent preference share Rahul limited. कहता है कि हम इसे पेड करेंगे, अगर इसके तुम्हारे सौ रुपए का प्रेफरेंस शेयर है तो हम तुम्हें देंगे एक सौ दस रुपए, पर हम तुम्हें पैसा नहीं देंगे, अपनी कंपनी के शेयर्स दे देंगे। कहता है investment of Mehul limited present investment on debenture face value पचास हजार purchase at par to be cancelled, company taken over by Rahul limited. इस पे हम बात करेंगे अभी, इस पे क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। अगेन कहता है investment of Rahul limited include nine percent debenture of Mehul limited, इस पे भी बात करेंगे अभी हम। Sundry debtor include statutory reserve, क्या करना है, compute purchase consideration, pass necessary journal entry, prepare balance sheet. इतनी बातें बताइए। अब बताइए यहाँ पे परचेज कंसिडरेशन जो निकाला जाएगा वो किस मेथड के अकॉर्डिंग निकाला जाएगा? दोनों लग सकते हैं, नेट एसेट्स भी लग सकते हैं और नेट पेमेंट भी लग सकता है, लग सकता है ना दोनों, क्योंकि हमारे दोनों जानकारी है, क्योंकि कितना पेमेंट। हाँ यहाँ पे बस इसने बोला हम इक्विटी वाले को इतना देंगे, प्रेफरेंस वाले को इतना देंगे, जितने जितने जाएँगे दोनों को जोड़ देंगे, वही क्या आएगा हमारा पीसी आ जाएगा। एसेट मेथड में क्या करेंगे, सारे एसेट्स हम किसके निकाल लेंगे, मेहुल लिमिटेड के सारे एसेट्स, और माइनस कर देंगे सारा लाइबिलिटी, जो निकल के आएगा वो क्या हो जाएगा हमारा पीसी। तो पीसी निकालना तो बिल्कुल सिंपल है। तो आप एक बार आ, बुक दिखाना एक बार, हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है तो मैं इसी के अकॉर्डिंग ले लेता हूं। आपका। चलिए नेट एसेट्स मेथड ही ले लेते हैं, हालाँकि क्वेश्चन में मेथड कभी बताएगा नहीं, नेट एसेट्स मेथड ले लेते हैं। नेट एसेट्स के लिए मुझे क्या चाहिए होगा सर, मुझे चाहिए होगा बैलेंस शीट, है ना, जो कि ये बैलेंस शीट है। मैं यहाँ से पहले क्या निकालूँगा, पीसी निकाल लूँगा, और जो एडजस्टमेंट पे मैंने टिक किया है उस एडजस्टमेंट को मैं एक एक करके बताता जाऊँगा। सेम फॉर्मेट वही रखेंगे जो पहले रखा था हमने।
ठीक है, पहले क्या रखा था हमने, एसेट। अब सारे एसेट्स इसके लेने हैं, जितने भी एसेट्स हैं। अब क्वेश्चन में क्या कहता था एसेट्स के बारे में, देखिए जितने भी एसेट्स होंगे फिक्स एसेट्स वो जाएगा बीस परसेंट ऊपर। तो चलिए जी, फिक्स एसेट्स बीस, बीस परसेंट ऊपर लेना ही है, तो फिक्स एसेट्स यही तो हैं। और किस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं आपका मेहुल लिमिटेड के फिक्स एसेट्स, तो चार लाख नब्बे हजार और दस हजार। तो हम क्या क्या लेने वाले हैं, फिक्स एसेट्स का नाम है बिल्डिंग, फिक्स एसेट्स का नाम है हमारा बिल्डिंग। अब सर बिल्डिंग कितने का है हमारे पास अभी तो फिलहाल कितने का है, लेकिन चार लाख को हम कितने परसेंट ऊपर पे लेने वाले हैं, बीस, यानी एक सौ बीस परसेंट पे लेंगे सिंपली ना, तो प्लस बीस परसेंट, प्लस बीस परसेंट, तो मैं सिंपली कर देता हूँ इंटू एक सौ बीस परसेंट, बात भी एक ही है, चार लाख अस्सी हजार का चला गया, ये आ गया हमारे पास। और क्या लेंगे इसके बाद, मशीनरी, मशीनरी सर मशीनरी कितना लेंगे हम, है कितने का, नब्बे हजार, इसको भी बीस परसेंट ऊपर वैल्यूएशन किया जाए, इंटू में वन ट्वेंटी परसेंट इसका निकाल दोगे, वन ट्वेंटी परसेंट, तो आपने बताया सर ये आएगा एक लाख आठ हजार। ठीक है, और क्या लेना है बताओ, फर्नीचर लेना है, furniture, furniture, furniture. Sir furniture कितना लेंगे हम, कितने का है फर्नीचर, पहले से देखा जाए तो हमारा दस का है, और इस दस हजार पे वैल्यूएशन अगर लगाएँ कितने परसेंट, एक सौ, एक बात बताओ एक सौ बीस समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, बात वही है, मैंने थोड़ा कैलकुलेशन शॉर्ट कर दिया है।
चलिए अब गुडविल के बारे में स्पेशली क्वेश्चन ने क्या कहा था सर? गुडविल जो है ये भी फिक्स एसेट्स के अंदर आप देखोगे बैलेंस शीट में तो इंटेंजिबल एसेट्स है गुडविल। गुडविल वैसे पचास है, लेकिन क्वेश्चन ने कहा कि गुडविल को मत देखो अभी, गुडविल के बारे में हम बताएंगे, गुडविल अभी नहीं देखना। अगली लाइन में कह दिया गुडविल को लेंगे एक लाख पचास हजार, डायरेक्टली बता दिया इसने कि goodwill to be consider one fifty, तो यहाँ पे गुडविल भी आ जाएगा। गुडविल कितने का? इसके बाद जितने भी हमारे क्या थे करंट एसेट्स, करंट एसेट्स बोलता है उसको डाउनग्रेड कर दो। कितने से डाउनग्रेड कर दो? पचास परसेंट से। तो सारे करंट एसेट्स को डाउनग्रेड कर देते हैं हम। तो करंट एसेट्स में है क्या? ये सारा पार्ट करंट एसेट्स का ही है, है ना। इसके अंदर नहीं, ये तो नहीं है, इसके अंदर कैश को कंसिडर नहीं करेंगे। तो चलिए हम उठाते हैं कि नॉन करंट इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ बोला नहीं, अभी देख लेंगे। इन्वेंट्री सबसे पहले, इन्वेंट्री कितने का है? एक लाख का, लेकिन बोला अभी एक लाख का नहीं रहेगा ये, इसमें माइनस कर देंगे कितने? पंद्रह परसेंट, तो लेस पंद्रह परसेंट करेंगे इसमें, तो एटी फाइव। इसके बाद क्या है हमारा? Trade receivable, debtor. Sir debtor में क्या होना है? कितने का डेटर है? डेटर बताइए कितने का है? डेढ़ लाख, डेढ़ लाख का है। इसमें भी डाउनग्रेड करना है, माइनस कितना कर देना है हमें? कितने आ रहे हैं? एक लाख, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ। आगे चलते हैं, उसने कैश के लिए तो मना ही कर दिया है, कैश को सेम वैल्यू पे ही लिया जाएगा। कितने का है? बीस हजार। अदर करंट एसेट्स पता नहीं कौन सा है, ले लेते हैं। अदर करंट एसेट्स कितने का है? पचास हजार। इस पे भी माइनस पंद्रह परसेंट, माइनस पंद्रह परसेंट कितने होंगे बताइए? बयालीस हजार बयालीस पाँच सौ। ये कितने का था? बीस हजार। ठीक है, अब रह गया एक, क्या रह गया हमारा? नॉन करंट। आपको बताया था जब क्वेश्चन को कुछ ना बोला जाए तो हम क्या करते हैं, उसको किस वैल्यू पे कंसीडर कर लेते हैं, बुक वैल्यू पे। लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कुछ एडजस्टमेंट है आप सभी के पास। क्या कह रहे हैं सर, गिव मी क्वेश्चन के एसेट्स। अच्छा क्वेश्चन में गिवन है, मैंने ध्यान नहीं दिया होगा क्वेश्चन में गिवन है, क्योंकि कह रहे हो कि एसेट्स मेथड से करना है। वो एग्जाम में ऐसे नहीं गिवन होगा कि आपको किस मेथड से करना है, यहाँ पे टॉप पे लिखा है, ठीक है ना। तो हमने पीसी में लगभग लगभग सारी चीजें ले ली है। अब रह क्या गया है, सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं लिया है मैं अभी आपको इसका बता देता हूँ। एडजस्टमेंट पे चलते हैं, पहले यहाँ तक क्लियर है। मैं यहाँ थोड़ा सा स्पेस छोड़ देता हूँ और फिर हम यहाँ पे कर लेंगे टोटल और यहाँ पे लिखेंगे current liability, current liability, sir current liability लिख लेते हैं। थोड़ा मैं इसे ऊपर कर रहा हूँ। चलिए, करंट लाइबिलिटी में कुछ भी नहीं बोला, करंट लाइबिलिटी मैंने गलत लिख दिया, सॉरी, लाइबिलिटी लिखना है ना, करंट लाइबिलिटी नहीं लिखना, सिर्फ लिखना क्या है, लाइबिलिटी। अब लाइबिलिटी की हम बातें कर लें कि लाइबिलिटी में क्या-क्या लेंगे हम। तो लाइबिलिटी की अगर हम बात करें तो क्या-क्या लाइबिलिटी लेने लायक है। क्या हम फिर इक्विटी शेयर लेंगे, नहीं लेंगे, प्रेफरेंस शेयर लेंगे, नहीं, रिजर्व, सरप्लस कुछ भी नहीं लेना। हमें लेना है लॉन्ग टर्म बोरोइंग, हमें लेना है ट्रेड पेबल, हमें लेना है अदर करंट लाइबिलिटी। क्वेश्चन में नहीं बताया, आप क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन में कहीं भी नहीं बताया कि कितने का लेना है, सो that मैं सारा सारा उसी वैल्यू पे ले लूंगा। तो सबसे पहले मैं लेने जा रहा हूं trade creditor, trade creditor, trade creditor कितने रुपए का है ट्रेड क्रेडिटर बताओ कितने का, 59,000। इसके बाद हमारे पास एक लाइबिलिटी और है जिसका नाम है अदर करंट लाइबिलिटी।
अदर करंट लाइबिलिटी कितने का है? चालीस हजार। और एक और लाइबिलिटी है जिसका नाम है डिबेंचर, तो इसको मैंने होल्ड किया और एक यहाँ इन्वेस्टमेंट को भी होल्ड किया। कुछ मुझे समझाना है इसके अंदर पॉइंट, इसलिए मैंने होल्ड किया, ठीक है। तो चलिए क्या समझाना है आपको देख लेते हैं। मैंने क्वेश्चन मार्क भी दोनों पे लगा दिया, देखो, ठीक है। अब मैं आपके सामने बैलेंस शीट बनाता हूं, नॉर्मल वाली balance sheet, normal balance sheet बनाते हैं, ठीक है। ये एक बैलेंस शीट बना दिया और एक और बैलेंस शीट बना देते हैं। एक कंपनी का नाम आर लिमिटेड और एक कंपनी का नाम एम लिमिटेड। आप मुझे बताना क्या ये दोनों कंपनी फिलहाल अलग-अलग बैलेंस शीट है तो एक दूसरे को जानते हैं क्या? नहीं जानते। अब मान लो आर लिमिटेड के पास ढेर सारा पैसा है, बहुत सारा पैसा है। आर लिमिटेड प्लान कर रहा है, इतने सारे पैसे हैं और आर लिमिटेड प्लान क्या कर रहा है कि सर हमें कहीं पैसा लगाना है। इसके पास मल्टीपल ऑप्शन है, या तो बैंक में चला जाए, लेकिन बैंक में रेट मिल रहा है पाँच परसेंट पूरे साल का। अब सोच रहा है यार कहीं शेयर वेयर में लगा देते हैं या डिबेंचर में लगा देते हैं। डिबेंचर में अगर ये लगाता है तो उसे मिलेगा बीस परसेंट रेट, एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं। तो बताइए आर लिमिटेड कहाँ लगाने को तैयार होगा? डिबेंचर। और डिबेंचर में लगाने का मतलब किसी और कंपनी का डिबेंचर खरीदेगा। तो आर लिमिटेड ने क्या करा, इसी कंपनी के डिबेंचर खरीद लिए, मेहुल लिमिटेड के। तो जब आर लिमिटेड मेहुल लिमिटेड के डिबेंचर खरीदेगा तो ये क्या बोलेगा, मैंने मान लेते हैं ट्वेंटी परसेंट डिबेंचर खरीद लिया, मान लेते हैं पांच लाख का। तो इसने किसका खरीदा है, इसने अपने इन्वेस्टमेंट में दिखाया है। तो क्या आर लिमिटेड की कोई गलती है? नहीं है, यही होना चाहिए, आप भी यही करोगे। लेकिन मेहुल लिमिटेड क्या कर रहा होगा कि मैंने डिबेंचर बेच दिया है बीस परसेंट, किसको? मैंने बीस परसेंट डिबेंचर बेच दिया है, किसको बेचा है बताओ? ट्वेंटी परसेंट डिबेंचर बेच दिया है मैंने आर लिमिटेड को, कितने का? जवाब है पांच लाख का। तो मैं बस आपको ये बताना चाहता हूं कि एक कंपनी के अंदर डिबेंचर और एक कंपनी के अंदर जब डिबेंचर इशू होता है तो जो कंपनी खरीदने वाला है वो अपने एसेट्स में शो करते हैं और ये इन्वेस्टमेंट है और इस इन्वेस्टमेंट को नॉन करंट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। और जो ये बेचने वाला है वो डिबेंचर लाइबिलिटी में शो करता है, ये एक लाइबिलिटी है और नॉन करंट लाइबिलिटी है। समझ में आई बात आपको? तो सर जब ये कंपनी दोनों मिल जाएंगे, जब ये कंपनी दोनों आपस में मर्ज होंगे तो क्या ये ये कंपनी इस लाइबिलिटी की पेमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा ये? नहीं, क्योंकि अगर ये कंपनी इस लाइबिलिटी को पेमेंट करने की बात करेगा तो खुद को ही दे रहा होगा वो पैसे। समझ रहे हो बात? इस कंपनी बोला ले भाई मैं तेरे डिबेंचर को पेमेंट कर रहा हूं, ढूंढने गया कहां कहां, पता चला मैं ही हूं वो तो। तो एक तरीके से ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। इसे बोलते हैं कॉमन इन्वेस्टमेंट, जो कि एक दूसरे के, जब तक दोनों कंपनी अलग अलग है कोई दिक्कत नहीं है, और जैसे ही मर्ज होगा तो वहां पे ये वाली सिचुएशन आ जाएगी। समझ रहे हो? चलिए यहाँ पे एडजस्टमेंट क्या कहता है, कहता है इन्वेस्टमेंट, कहता है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है, जो इन्वेस्टमेंट ऑफ मिहुल लिमिटेड, यानी मिहुल लिमिटेड ये, इसके अंदर कोई इन्वेस्टमेंट होगा, इसके अंदर कोई इन्वेस्टमेंट रहा होगा। मैं अब बुक के एग्जांपल ले रहा हूं, इसमें सर इन्वेस्टमेंट रहा होगा, investment in Mehul limited, investment on debenture face value पचास हजार। अब एक ऑन डिबेंचर की कहानी आई। ऑन डिबेंचर का मतलब मैंने खुद का ही डिबेंचर खरीद लिया है। डिबेंचर वाले चैप्टर में आप देखोगे, क्योंकि मैं जैसे डिबेंचर करवाया तो खुद के डिबेंचर को खरीद लिया, उसे ऑन डिबेंचर। ये तो ऑन डिबेंचर है, यानी मैं अपने ही डिबेंचर खरीद के बैठा है मेहुल लिमिटेड, ठीक है ना, बाहर वालों के नहीं है, अपने ही डिबेंचर खरीद के बैठा है। कितने रुपए का सर अपने डिबेंचर खरीद के बैठा है ये? पचास हजार purchase at par to be cancelled before the taken by the Rahul limited. इसका मतलब है कि सर ये जो अपने डिबेंचर खरीद के बैठा है ना पचास हजार, जैसे ही राहुल लिमिटेड इसे खरीदने के लिए जा रहा है, जैसे ही खरीदने के लिए जा रहा है, मेहुल लिमिटेड ने क्या करा, इस डिबेंचर को फट से जीरो कर दिया। क्योंकि देखा जाए तो ऑन डिबेंचर का मतलब क्या होता है कि उसने यहां पे डिबेंचर जो इशू किया है वो डिबेंचर होल्डर से वापस खरीद के इन्वेस्टमेंट मान के चल रहा है, कैंसिल करेगा तो वो इधर से भी कैंसिल करेगा और इधर से भी कैंसिल करेगा। अगर कैंसिल नहीं करा तो ये चालाकी के साथ दोबारा इस डिबेंचर को बेच देगा और यहां पे प्रॉफिट कमा लेगा। समझ रहे हो? अब प्रॉपर्टी डीलर का एग्जांपल ले लो। मान लो प्रॉपर्टी डीलर में तो तेजी मंदी आती रहती है। तेजी मंदी समझते हो कि रेट बढ़ते रहते हैं घटते रहते हैं। आपने चार मकान खरीद रखे हैं अब, या फिर आपने चार मकान बेचे थे, मैंने बेचे थे, मान लेते हैं मैंने आप लोगों को चार मकान बेचे और हालात ऐसे हो गए कि लोग बाग दिल्ली छोड़ के भाग रहे हैं। अब मेरे ही बेचे हुए मकान है वो, अब मैंने आपको बीस लाख में बेचे थे, आप बोल रहे हो हाथ जोड़ के कि आठ लाख में खरीद लो इसे, तो मैं क्या करूंगा, उसको खरीद लूंगा। तो मेरा ही मकान जो मैंने बेचा था वो मेरे पास आ गया एसेट्स में, और फिर से मुझे टाइम मिलेगा, महंगा होगा तो फिर दोबारा मैं क्या करूंगा, बेच दूंगा। तो सेम ऐसे कहानी डिबेंचर का है, जब मैंने डिबेंचर आपको दिया और वो सस्ते हो गए और आप वो बेचने को तैयार हो रहे हो, मैं खरीद लूंगा।
और खरीद के अपना इन्वेस्टमेंट मान लूँगा कि देखते हैं फिर से दोबारा एक दिन वही वाली कहानी आएगी, वही दिन आएँगे, जो चीजें मैंने 8 लाख का खरीदा है फिर से मैं 25 लाख में बेचूँगा, तो या तो बेच दूँगा या तो बोलूँगा नहीं यार ये घर मेरे लिए शुभ घर था, इसे नहीं बेचेंगे, इसमें हम ही रह लेंगे, तो कैंसिल कर देंगे उसको। तो सेम ऐसे यहाँ पे या तो उसे बेचेगा या कैंसिल करेगा। क्वेश्चन क्या कहता है, इमीडिएटली क्या करो, जब कैंसिल कर दिया तो हमारी बैलेंस शीट में से डिबेंचर गायब, हमारी बैलेंस शीट में से क्या गायब, इन्वेस्टमेंट, जितने वैल्यू है कॉमन दोनों साइड से गायब होगा। पहली बात समझ में आई आपको। तो इसका मतलब सर यहाँ पे भी ऐसा हुआ होगा, देखो कितने का है यहाँ पे, और इस कंपनी का जब हम डिबेंचर उठाने लगेंगे तो क्या मैं पूरा इसका 1.5 लाख का डिबेंचर उठा पाऊँगा? नहीं, इसके डिबेंचर तो 50,000 के क्या हो गए होंगे, कैंसिल हो गए होंगे। तो यानी अगर मैं यहाँ पे डिबेंचर की बात करूँ लिखते टाइम पे, तो सर बिल्कुल सही बात है, 1.5 लाख रुपए का डिबेंचर था, लेकिन 50,000 का तो खुद का ही था, तो कैंसिल करा होगा इन्होंने, तो यहाँ पे कितने आ जाएँगे इसके? समझ में आई बात आपको? समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे क्या था, 1 लाख रुपए का। अब क्या इन्वेस्टमेंट यहाँ दिखाऊं मैं? यहाँ इन्वेस्टमेंट दिखाऊँगा? नहीं दिखाऊँगा, क्योंकि ना तो 50 का डिबेंचर बचा है ना 50 का इन्वेस्टमेंट, दोनों साइड से कैंसिल हो गया, तो ये करा। चलिए अगले एडजस्टमेंट पे चलते हैं। अगला एडजस्टमेंट कहता है investment of Rahul limited include, Rahul limited के इन्वेस्टमेंट में, यानी यहाँ पे रख रखा है राहुल लिमिटेड ने, include 9% debenture of Mehul limited, जिसकी कहानी बता रहा था मैं, यानी इसने इस कंपनी के डिबेंचर खरीदे हुए हैं। वो बहुत सारा मैसअप सा हो गया है, कोई बात नहीं, बस समझना है आपने। परचेज कितने का खरीदा था इसने, 95। तो अब फिर से वो जब कंपनी खरीदेगा तो उस डिबेंचर को कैंसिल करना होगा हमें, तो हम बायर करेगा कैंसिल या सेलर करेगा? बायर करेगा ना, हमने पीसी तो निकाल लिया। बायर जब एंट्री, जब जनरल एंट्री करेंगे तो उस जनरल एंट्री के टाइम पे हम एक एंट्री ये भी करने वाले हैं कि किस तरीके से कैंसिल होगा। और क्या एंट्री करेगा, मेरा इन्वेस्टमेंट खत्म तो मैं अपने इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट, और उसका डिबेंचर भी खत्म तो उसके डिबेंचर को डेबिट। डिबेंचर डेबिट हो जाएगा फेस वैल्यू से, इन्वेस्टमेंट क्रेडिट हो जाएगा पिचानवे से, क्योंकि खरीदा कितने का है पिचानवे, पाँच का हो गया फायदा, और ये साधारण फायदा नहीं है, कहाँ पहुँचा दें इसको, कैपिटल। तो जनरल एंट्री करेंगे तो देखेंगे, पहले तो पीसी की बात देख लेते हैं हम, है ना। तो सर पीसी निकाल लेते हैं यहाँ पे टोटल, अब तो कोई समस्या नहीं है यहाँ तक में, कोई दिक्कत यहाँ तक में? चलिए टोटल करिए, बताइए क्या आ रहा है। टोटल आ रहा है इसका 480, 10 लाख तो नहीं आएगा, दस लाख पच्चीस सौ, दस लाख, हाँ पच्चीस हजार, दस लाख। लाइबिलिटी बताइए, एक लाख निन्यानवे हजार रुपए से रह गया ये। अब पीसी कैसे निकालेंगे मैं यहाँ दिखा देता हूँ। पीसी is equal to A, इसको नाम दे दिया ए, इसको नाम दे दिया हमने टोटल को बी, तो पीसी होगा ए माइनस बी, तो सो दैट आप निकाल पाओगे दस लाख पच्चीस हजार माइनस कर दोगे आप, यहीं पे माइनस करना है, स्पेस दिखेगा नहीं आपको तो इसलिए निन्यानवे हजार और आठ लाख जी, ये आ गया पीसी। अब इस पीसी को करना है डिस्चार्ज, इस पीसी को करना है, तो सर डिस्चार्ज कैसे किया जाए इस पीसी को, करते हैं डिस्चार्ज। पहले क्वेश्चन में देखिए आपको बोला था इसने कि भाई उसको हम क्या करेंगे डिस्चार्ज करने के बाद पे, उसने क्या कहा था कि हम उसे देंगे इक्विटी शेयर, हम उसे देंगे प्रेफरेंस शेयर। अब देख लेते हैं कितने का इक्विटी दे रहा है कितने का प्रेफरेंस, दोनों का जोड़ के अगर आठ लाख बच रहा है, बन रहा है हमारा, बोलेंगे ले भाई छब्बीस हजार कैश ले और जा, समझ रहे हो। तो पीसी डिस्चार्ज अगर करना है तो हमें पता चल गया, यहीं पे कर दूं पीसी डिस्चार्ज या यहां कर देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है ना, यहां कर देते हैं, इसकी जरूरत तो है नहीं। चलिए आपने पीसी निकाला है सर, पीसी कितने का निकाला है आपने, आठ लाख छब्बीस हजार। मैं यहाँ, ये कैसे आ गया, मैंने कुछ और तो नहीं मिटा दिया था, अभी तो मिटाया था फिर वापस आ गया। चलिए पीसी था हमारा यहाँ पे आठ लाख छब्बीस हजार, ये देना है उसको। उसने कहा भाई मैं एक काम करता हूँ, कैलकुलेशन कर लेता हूँ यहाँ पे मैं, कहता है वो मैं एक काम करता हूँ तुम्हें इक्विटी शेयर कैपिटल दूंगा। मैंने बोला दो भाई इक्विटी शेयर कैपिटल। बोला तुम्हारी कंपनी के पांच मेरी आठ, यही कह रहा है, तुम्हारी कंपनी के पांच मेरी आठ। तो सबसे पहले तो ये पता करो कि भाई तुम्हारी कंपनी में कितने शेयर हैं। तो आप देखो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें इक्विटी शेयर, तो जो इक्विटी शेयर है मैं दिखा देता हूँ, जो इक्विटी शेयर है कितने हैं, तीन लाख, दस रुपए का एक तीन लाख। तो सर यहाँ पे आते हैं, पहले हमारे पास दस रुपए का एक तीन लाख था, तो इसका मतलब मेरे पास जो था वो था तीस हजार है ना। तो मेरी कंपनी के तीस हजार और इसको डिवाइड करेंगे पांच से और इंटू कर देंगे आठ से। इसको डिवाइड किया हमने पांच से और इंटू कर दिया हमने आठ से, तो सर इसका मतलब क्या होगा, इतने तो नंबर मिलेंगे। और एक शेयर आप ऐसा मत समझो दस का है, एक शेयर मेरी कंपनी का बारह का है। मल्टीप्लाई करके बताइए क्या आ रहा है, बताइए क्या आ रहा है, पांच लाख। तो एक तो ये दे दिया मैंने आपको पांच लाख छिहत्तर हजार। दूसरी बात करते हैं preference share capital. Sir preference share capital में कहता है preference share capital Mehul limited paid ten percent premium पे, हम दस परसेंट एक्स्ट्रा देंगे, ट्वेल्व परसेंट राहुल लिमिटेड का पार का। तो सिंपल सी बात है, हम प्रेफरेंस शेयर देखते हैं, आपका प्रेफरेंस शेयर कितने हैं भाई, आपका प्रेफरेंस शेयर कितने हैं, कितने हैं, कितने हैं, दो लाख। तो आपको दो नहीं देंगे, हम ज्यादा पैसा देंगे आपको। कितने देंगे, दो लाख बीस हजार। तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दो लाख का था, इसके ऊपर हम प्रीमियम से पेड करेंगे तो प्लस टेन परसेंट प्रीमियम हो जाएगा, तो प्लस टेन परसेंट तो दो लाख बीस हजार रुपए। कोई दिक्कत? टोटल करें तो इसका टोटल आठ लाख छब्बीस हजार होना चाहिए हर हाल में, लेकिन हो नहीं रहा। कितने हो रहे बताइए कैलकुलेट करके, सात छियानवे हो रहा है। तो डिफरेंस लीजिए, बाकी का ये लो भाई कैश, कितने का, तीस हजार का आपका पीसी हो गया डिस्चार्ज। पहली एंट्री देखो, जनरल एंट्री मैं बता रहा हूं, पहली journal entry business purchase account debit to liquidator, किस अमाउंट से। दूसरी एंट्री एसेट्स खरीदेंगे और लाइबिलिटी, सारे एसेट्स को मार्केट वैल्यू पे और लाइबिलिटी सारा जो हमने पीसी निकाला है पीछे जो हमने उसको ले लेंगे। तीसरी एंट्री पीसी को डिस्चार्ज, डिस्चार्ज करते टाइम पे क्या करेंगे, liquidator to equity share to preference share to security premium, उसे मैच करना है। उसके बाद जो हमारा इसमें स्टैचुरी रिजर्व भी है, मैंने बताया था अमलगमेशन एडजस्टमेंट, तो देखो यहाँ पे क्लियरली कह रखा है इसने कि हमारे पास स्टैचुरी रिजर्व है, तो इसकी एंट्री क्या करते हैं, amalgamation adjustment account debit to statutory reserve. तो सर स्टैचुरी रिजर्व क्या क्वेश्चन में मिलेगा? डेफिनेटली मिलेगा क्वेश्चन में। आप देखिए यहाँ पे आपको स्टैचुरी रिजर्व मिल जाएगा। कहाँ ये रहा, ये रहा हमारा स्टैचुरी रिजर्व, और जो कितने का है, दस हजार का। तो हमें उस कम, जो कंपनी बिक रहा है उसका देखना है, हमें अपने से मतलब नहीं है। समझ में आए? तो आप पहले पीसी तक बताइए, कुछ बच्चे डाउट भी पूछ रहे हैं, आप पीसी तक बताइए क्या डाउट आता है।
कहना है कि सर इक्विटी शेयर को फिर से समझा दीजिए। चलिए इक्विटी शेयर को समझा देते हैं। इसका कैलकुलेशन कहाँ गया? इक्विटी शेयर, इक्विटी शेयर कि इक्विटी शेयर का कैलकुलेशन क्या हुआ। चलिए, मुझे पता था कि कुछ बच्चों का डाउट आएगा इसमें, इसलिए मैं इसको आगे लेके नहीं चल रहा। इसका जर्नल एंट्री आप एक बार ट्राई करोगे। जर्नल एंट्री में पता है कहाँ दिक्कत आएगा, जिस पे क्वेश्चन मार्क लगा रखा है इस एडजस्टमेंट में, इस एडजस्टमेंट में मैं आते ही पहले वो कराऊँगा, एक बार आप ट्राई करेंगे। जर्नल एंट्री के बाद इसमें बैलेंस शीट बोला है क्या? बोला है, ये भी बनाएँगे हम कल वाली क्लास में। यानी अभी जो पीसी का है वो मैं बता देता हूँ। सर पीसी के अंदर जो हमारा डाउट है कैसे आया, मान लेते हैं एक है आर लिमिटेड और एक है कौन सा, मेहुल लिमिटेड, ठीक है। अब आर लिमिटेड के पास मान लेते हैं 500 शेयर है और इसके पास मान लेते हैं 1000 शेयर है। कम नंबर ऑफ शेयर कम लेते हैं तो ज्यादा समझ में आता है ना। इसके पास मान लेते हैं कि 10 शेयर है, ठीक है। अब ये कंपनी कहता है एक काम कर, तू अपनी कंपनी के 5 शेयर ला और 6 ले जा। अपनी कंपनी के 5 शेयर लेके आओ और कितने ले जाओ, यही कह रहे हैं एडजस्टमेंट में। देखिए कहता है equity share holder of Mehul limited to be issue 8 equity share, उसको 8 दिया जाएगा। इन राहुल लिमिटेड, राहुल लिमिटेड में दिया जाएगा, यानी मैं तुझे 8 देने को तैयार हूं 12 रुपए के हिसाब से, every 5 share of Mehul limited, जो तेरी कंपनी में पांच, पांच शेयर है। तो आप मुझे बताइए मेहुल लिमिटेड को कितने शेयर दिए जाएँगे? मैंने कहा अपनी कंपनी के 5 ला और 6 ले जा, तो क्या करोगे भाई, 5 लाएगा। ये जो है मेहुल लिमिटेड, ये पहले 5 शेयर लेके चल रहा है और 5 शेयर लेके इसके पास आया और अपने पास लेके कितने चले गया इसके पास, 6 शेयर। अभी भी 5 बचे, फिर 5 लेके आएगा 6, तो जवाब होगा सर इसको 12 मिलेंगे। तो इसको मैंने समझाया है नॉर्मली। अब इक्वेशन या अकाउंटिंग फॉर्म में क्या है, 10 और इसको हमारी कंपनी के डिवाइड 5 कर देते हैं और तुम्हारी कंपनी के कितने मिलेंगे, 6, तो ये देखिए 12 आ गया। समझे बात? वही कहानी यहाँ पे है। 8 लेके आए, जितने मेरे पास है 5 से, तो 5 से जैसे मैंने डिवाइड किया तो मुझे पता चल गया कि कितनी बार 8 8 शेयर लेने जाऊँगा, और 8 से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें नंबर ऑफ शेयर्स पता चल गया। और क्वेश्चन कहता है शेयर 10 का जरूर है, लेकिन ये मत समझना कि 10 रुपए का देंगे, शेयर कितने का मानो प्रीमियम पे दे रहे हैं। जब बैलेंस शीट बनाएँगे तो 10 का कंसीडर होगा, वहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा। क्लियर? प्रेफरेंस शेयर का प्रीमियम, प्रेफरेंस शेयर का प्रीमियम देखिए, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के अंदर प्रीमियम अभी जब मैं इंप्लीमेंट करूँगा ना इसको जनरल एंट्री में तो पता चलेगा। इसने क्या कहा प्रेफरेंस शेयर के केस में कि भाई मेहुल लिमिटेड तुम्हारे जितने भी डिबेंचर है 10%, हम पेमेंट, तुम्हारे जितने भी प्रेफरेंस शेयर हैं मेहुल लिमिटेड, हम आपको पैसा देने को तैयार हैं 10% प्रीमियम पे, और हम अपनी कंपनी के प्रेफरेंस शेयर ही देंगे। तो तुम्हारे प्रेफरेंस शेयर अगर इसके 2 लाख थे तो मैं 2,20,000 दूँगा, लेकिन जो इसको शेयर इशू किया जाएगा वो एट पार पे किया जाएगा।
तो बस इतने का ही वैल्यूएशन लगाया जाएगा यहाँ पे। यानी आपके पास मान लो दस शेयर है और दस शेयर आपके सौ रुपए हैं, मैंने बोले भाई अपने सारे शेयर लो और दस परसेंट प्रीमियम दे रहा हूँ, बात खत्म। तो आप अपने शेयर दोगे, मैं आपको कितना लौटाऊँगा, एक सौ दस। तो जितना लौटाया जा रहा है वही तो पीसी का पार्ट होता है, वही लिखा है हमने। क्लियर? तो आज की क्लास में हमने देखो क्वेश्चन, इससे जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ना सेम क्वेश्चन, इनफैक्ट शायद एग्जाम में आया भी हो, इसी टाइप का देखोगे क्वेश्चन मिलेगा आपको, जिसमें आपको बायर्स के बुक बनाने हैं और बायर की बैलेंस शीट। इस क्वेश्चन को करने के बाद मैक्सिमम पार्ट हो जाएगा। फिर मैं सिर्फ और सिर्फ जितने भी बाकी के क्वेश्चंस हैं जनरल एंट्री वही होनी है, दो तीन क्वेश्चन मैं कर दूँगा, उसके बाद सबके क्या कर दूँगा, जितने नंबर ऑफ क्वेश्चन है एडजस्टमेंट फटाफट फटाफट कर दूँगा, क्योंकि आपको दिक्कत कैसे क्या आएगा इन्हीं टाइप के क्वेश्चन पॉइंट में तो दिक्कत आने वाला है आपको कि इसको कैसे ट्रीट किया जाए, जैसे मैंने इन दोनों को समझाया, फिर इसको कैसे ट्रीट किया जाए, बाकी ऊपर वालों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।